Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। थोड़ा सा गला गड़बड़ हो गया है मेरा, ठीक है, आवाज फट रही है, I know, मेरा ही गला चिल्ला नहीं पा रहा हूं मैं, कोई बात नहीं, मैं थोड़ा सा आराम से बोलूंगा, ठीक है ना, जिससे कि मेरी आवाज क्लियर आए, ठीक है। क्योंकि ज़्यादा तेज बोलूंगा तो गला गड़बड़ हो जाएगा, तो आगे के लेक्चर बनाने में भी मेरे को दिक्कत आ जाएगी, ठीक है। तो हमारा नया लेक्चर स्टार्ट होता है two H pharmacotherapeutics musculoskeletal disorder, muscles और स्केलेटल, यानी कि मसल्स और हड्डियों से मिल करके जो डिसऑर्डर बनते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, musculoskeletal disorder, जिसके अंदर हमारे बहुत सारी डिसऑर्डर्स हैं, दो ही पढ़नी है हमको, rheumatoid arthritis और ऑस्टियो आर्थराइटिस, है ना, दो ही अपने कोर्स में स्टार्ट करते हैं फटाफट। छोटा सा लेक्चर है, बहुत बड़ा लेक्चर नहीं है ये, ओके। तो देखो जरा यहां पर क्या है, इंट्रोडक्शन की बात करूं तो musculoskeletal condition include condition that affect. Musculoskeletal condition वो कंडीशन है जो अफेक्ट करता है joints such as osteoarthritis, rheumatoid arthritis, ठीक है, सोरियाटिक आर्थराइटिस, गाउट, स्पॉन्डाइलो आर्थराइटिस, ठीक है, जॉइंट को अफेक्ट करेगा, बोन्स को अफेक्ट करेगा सच एज ऑस्टियोपोरोसिस, ठीक है, जॉइंट ये केवल bone, osteoporosis, osteopenia, associated fragility, fragility होता है फ्रेजाइल, जो वीक हो जाते हैं, ऑस्टियोपोरोसिस में बोन बहुत कमजोर हो जाती है, कहो ऐसे गिर पड़ो तो हड्डी टूट जाए, ठीक है। Then muscle such as sarcopenia, तो हड्डियों का और मसल्स का मिल करके जब प्रॉब्लम होता है तो musculoskeletal disorder बोल दिया जाता है। तो अपने सिलेबस में क्या है, rheumatoid arthritis. स्टार्ट करें, हम सबको पता है सबसे बड़ी चीज जो इसके बारे में याद रखनी है वो क्या है, it is an auto immune, ये याद रखेंगे, ऑटो इम्यून डिजीज है ये। कैसी बीमारी है? Auto immune. और इन्फ्लामेटरी, इन्फ्लामेशन मैं बता ही चुका हूं क्या होता है इन्फ्लामेशन का मतलब, है ना, फीवर, पेन, स्वेलिंग, रेडनेस वगैरह वगैरह सब इन्फ्लामेशन के अंदर आता है। तो rheumatoid arthritis या सिंपल आरए बोलूं इसे मैं, एक ऑटो इम्यून इन्फ्लामेटरी डिजीज है, विच मींस that your, इसका मतलब क्या हो गया कि तुम्हारा खुद का जो इम्यून सिस्टम है अटैक करता है healthy cells in your body by mistake, हमारे बॉडी के अंदर के अच्छे सेल्स के ऊपर अटैक कर देता है वो, ठीक है, जिसकी वजह से इन्फ्लेमेशन होता है, पेनफुल स्वेलिंग वगैरह आ जाती है in the affected parts of the body. R A mainly attacks the joints, usually many joints at once. Generally joints पे अटैक करता है rheumatoid arthritis जब होगी, और एक साथ कई सारे जॉइंट्स पे अफेक्ट पड़ेगा, ठीक है, ये इसकी खास निशानी है। फिर आगे कोई जनरल बात है, डेफिनेशन हमारे यहाँ खत्म हो जाती है। About 40% of people who have rheumatoid arthritis also experience signs and symptoms that don't involve the joints. जिनको rheumatoid arthritis होती है उनको उसके साथ-साथ कुछ और कंडीशंस जो होती हैं उनको बॉडी में हमको देख, देखने को मिलती हैं, और वो कंडीशंस क्या है, वो कंडीशंस हैं, ठीक है, यानी कि जॉइंट जिसको आरए हो रखा है उसको कुछ और भी कंडीशन लक्षण दिखाई पड़ जाते हैं। स्किन की प्रॉब्लम दिखाई दे जाएगी, आईज, लंग्स, हार्ट, किडनी, है ना, कुछ और दिक्कतें भी उनकी बॉडी में दिखनी शुरू हो जाती हैं, ऐसा होता है, लेकिन सबके साथ नहीं, केवल 40% पेशेंट्स में ऐसा पाया गया है। टाइप्स की बात करें बेटा तो ये मेनली तीन टाइप की होती है। एक होती है सीरो पॉजिटिव, एक होती है सीरो नेगेटिव। सीरो मतलब हमारा ब्लड का जो सीरम है उसमें एक चीज पाई जाती है, क्या चीज है? रूमेटाइड फैक्टर, आरएफ, ठीक है ना, आरएफ की बात करेंगे अभी, और साथ साथ में सीसीपी। अगर ये दोनों चीजें पाई जाती हैं तो हम कहते हैं पॉजिटिव, अदरवाइज कहते हैं नेगेटिव। तो क्या मतलब है सीरो पॉजिटिव का मतलब? This means your blood test found substance called anticyclic citru-, citrullinated peptides. तुम्हारे ब्लड का जब टेस्ट होगा तो उसमें एंटी सीसीपी मिलेगा या रूमेटाइड फैक्टर मिलेगा। ये एक एंटीबॉडी होती है, ये एक तरह का प्रोटीन होता है, हम इसको एंटीबॉडी बोल सकते हैं। एंटीबॉडी क्या करती है? एंटीजन को खा जाती हैं। एक अलग तरह की एंटीबॉडी होती है ये, और इनके लिए जो एंटीजन होते हैं वो हमारी बॉडी के सेल्स होते हैं, ये उनको जाके डिस्ट्रॉय करना शुरू कर देते हैं। Anti CCPs and RF are antibodies, ठीक है, ये क्या है? एंटीबॉडीज। एंटीबॉडी क्या करती है? मारने का काम, that cause symptoms of RA. Clear होगी बात? अबाउट 75 से 80% of people with RA have anti CCP, RF और बोथ। टोटल पेशेंट की काउंटिंग करेंगे तो 70 से 80% लोगों में सीसी, अ, सीसीपी और आरएफ या दोनों पाए जाते हैं। Seronegative, when you have seronegative with seronegative rheumatoid arthritis, anti-CCP and RF don't show up in your blood. ये आपके ब्लड में नहीं दिखाई पड़ेगा, ठीक है। So your doctor will look for other things to tell whether you have RA. तो वो डॉक्टर कुछ और चीजें देख करके जज करने की कोशिश करेगा कि आपको आरए है या नहीं है। बेटा देखो, मैं उम्मीद कर रहा हूं मेरी आवाज क्लियर आ रही होगी, ठीक है ना। इसीलिए <clears throat> ये लेक्चर जब आएगा, मतलब कायदे में तो आज 3-4 लेक्चर को डालने थे, बट नहीं डाल पाया हूं क्योंकि 4-5 लेक्चर बना दूँगा मैं, मेरा गला बोल जाएगा, फिर आगे बना ही नहीं पाऊँगा। मैं कोशिश कर रहा हूँ एक एक दो दो लेक्चर ही डालूं धीरे धीरे करके, तब तक मैं कंटेंट तैयार करता रहूँगा आगे के, ठीक है ना। देन आता है जुवेनाइल इडियोपैथिक आर्थराइटिस। ये क्या होता है? Formerly called juvenile rheumatoid arthritis, है ना, अब इसको बोलते हैं juvenile idiopathic. This affect people under age 16। वैसे जनरली दो ही हैं, लेकिन एक ये है जब 16 साल से नीचे के बच्चों को हो जाता है ये, तो इसका एक नाम दे देगा जुवेनाइल, ठीक है। It's most common type of arthritis in this age group. Doctors diagnose it through blood test, X-rays and other scans. इन चीजों से इसको चेक करते हैं। तो मोटा मोटा हम समझ लेंगे कि तीन टाइप के हमारे पास आरए होते हैं जिससे हम लोग डायग्नोज कर सकते हैं, ठीक है ना। और भी फिर आगे बहुत सारी चीजें होती है, डिटेल चले जाओगे तो फिलहाल हमें इतना ही समझना है, ठीक है।
एटियोलॉजी की बात करें तो देखो इसका भी क्या है, एग्जैक्ट कॉज तो नहीं पता भैया क्यों होता है, ठीक है, अर्थराइटिस का। Researchers think it is caused by combination of genetics. Research जो कर रहे हैं इनके ऊपर वो उनका मानना है कई सारी चीजों से मिला जुला असर होता है तब जाके आरए होता है। सबसे पहला एक जेनेटिक जीन्स के अंदर कुछ पाया जाता है, हार्मोन्स और एनवायरमेंटल फैक्टर्स आरए को मतलब क्या है, आरए को क्रिएट करते हैं बॉडी के अंदर। Normally your immune system protect your body from disease. Generally हमारा इम्यून सिस्टम हमारी बॉडी को डिजीज से बचाता है। With rheumatoid arthritis something trigger your immune system. जिसको आरए होता है उसकी बॉडी में क्या होता है, हमारी बॉडी का जो इम्यून सिस्टम है ना, कोई चीज उसको ट्रिगर कर देती है, कोई चीज उसको उकसा देती है टू अटैक योर जॉइंट्स, कि भाई जॉइंट्स पे जाके वो लोग अटैक करने लगते हैं। ऐसा कुछ हमारी बॉडी में चेंजेस आता है कि हमारा इम्यून सिस्टम हमारे जॉइंट को ही जाके अटैक करना शुरू कर देता है, ऐसा कुछ हो जाता है, क्यों किस लिए कुछ आइडिया नहीं है। And infection, smoking, physical emotional stress may be triggering, मतलब ये कुछ भी कारण हो सकता है, वो कारण नहीं पता अभी तक एग्जैक्ट कारण, ठीक है ना। पैथोजेनेसिस की बात करें, होगा क्या, <clears throat> कैसे कैसे क्या क्या चेंजेस आना स्टार्ट होंगे, कैसे ग्रो करता है, तो क्या होगा, जेनेटिक्स हो, ये सब पूरा याद करने की जरूरत नहीं है, ठीक है, ये सब याद करें। जेनेटिक्स हो सकता है, एनवायरमेंटल ट्रिगर हो सकता है, इन्फेक्शन, स्मोकिंग, सेक्स हार्मोन, कुछ भी हो सकता है। जब ये ट्रिगर हो जाएगा तो होगा क्या, सबसे पहले जो मैक्रोफेजेस और डेंड्राइटिक सेल्स होते हैं, मैक्रोफेजेस उम्मीद कर रहा हूं आप समझ रहे होंगे कौन से सेल्स होते हैं। मैक्रोफेजेस और dendritic cells are thought to present instigating antigens. माना जाता है कि जो मैक्रोफेज और डेंड्राइटिक सेल हैं, ये जो एंटीजेंस होते हैं ना, भड़काने, इंस्टिगेटिंग हो गया, भड़काने वाले एंटीजन, उनको ले जा करके टी सेल के सामने पेश करते हैं, भैया देखो ये गड़बड़ मामला कर रहे हैं, आके मारना शुरू करो इन्हें, ठीक है। Causing T cell, T cell activate हो जाता है और वो अपने आप को टी सेल फिर क्या करता है पता है ना, किलर टी सेल्स बनाता है और एंटीबॉडीज बनाना स्टार्ट करता है और मारकाट शुरू कर देता है। टी सेल के बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं। अब क्या है एक्टिवेटेड टी सेल्स, अच्छा पढ़ चुके का मतलब ये है या तो फर्स्ट ईयर में पढ़ा होगा या कहीं ना कहीं पढ़ा होगा, ठीक है ना, तो भूल गया तो कोई बात नहीं, टी सेल्स हमारा इम्यून सिस्टम होता है, वो फिर मारकाट शुरू करेगा, ऐसे दिमाग में रख लो। जो टी सेल एक्टिवेट हो गए हैं वो इन्फ्लामेटरी साइटोकाइंस जो कि आकर के मारने का काम करेंगे उसको बनाते हैं, और स्टिमुलेट बी सेल डिफरेंशिएशन, और साथ साथ में बी सेल को डिफरेंशिएट करना स्टार्ट करते हैं। बी सेल फिर क्या बनाते हैं, एंटीबॉडीज बनाती हैं। The inflammatory response is systemic, systemic मतलब पूरे ब्लड में एक साथ होता है ये। अब हमारा इम्यून सिस्टम यहां पर क्या हो चुका है, एक्टिवेट हो चुका है, बी और टी दोनों एक्टिवेट हो गए हैं। इससे होगा क्या, decrease production of hyaluronan, a major lubricant in synovial fluid. Synovial fluid तो पता है, जॉइंट्स में हमने डिस्कस किया था फर्स्ट ईयर में, तो ये एक तरह केमिकल होता है जो हमारा जो लिक्विड, जो जॉइंट्स में लिक्विड पाया जाता है उसको क्या करता है, उसका प्रोडक्शन कम कर देगा। Inflammation increase matrix metalloproteinase production, cartilage damage increase करेगा कार्टिलेज डैमेज का। जो मेटालोप्रोटीनेज, जो मैट्रिक्स को प्रोटीनेज तोड़ने वाले एंजाइम्स होते हैं वो बढ़ जाते हैं और कार्टिलेज डैमेज बढ़ जाता है। Plasma cell antibodies form immune complex है, जो प्लाज्मा सेल यहाँ बन गई थी <clears throat> प्लाज्मा सेल्स, ये क्या करेंगी, इम्यून रिएक्शंस करवाएँगी और इनडायरेक्टली डैमेज द कार्टिलेज। सब नुकसान हो रहा है एक तरफ से। अल्टीमेटली क्या हो रहा है, जॉइंट डैमेज रिक्यूट, जो डैमेज जॉइंट हो रहे हैं, जो जॉइंट डैमेज हो रहे हैं, सॉरी, जो जॉइंट हमारे हाथ पैरों के जॉइंट हैं जो डैमेज हो रहे हैं, वो neutrophils, T cells, B cells into the space, वो नए नए न्यूट्रोफिल टी सेल को रिक्रूट करेंगे कि भाई आओ, वो अपना मतलब डिफेंस अपने, अपने आप को बचाने की कोशिश करेगा। इसकी वजह से क्या होगा, हाइपरप्लेजिया हो जाएगा, जो साइनोवियल फ्लूइड की मेम्ब्रेन है वो थोड़ी सी ग्रो कर जाती है एंड एंजियोजेनेसिस हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे डिक्रीज हो गया है चीजें, ब्लड सेल वगैरह मारी जा रही हैं, तो एंजियोजेनेसिस मतलब हो गया न्यू ब्लड वेसल्स बनना स्टार्ट हो जाती हैं, ठीक है, एक तरह की नई ग्रोथ स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। अब तुम खुद सोचो, दिखाऊँगा मैं अभी डायग्राम दिखाऊँगा। अल्टीमेटली क्या होता है, न्यू वास्कुलराइज, जो नए ब्लड वेसल्स बनकर तैयार हो गई हैं, हाइपरप्लास्टिक साइनोवियम, जो नया साइनोवियल जो मेम्ब्रेन है उसकी ग्रोथ हो चुकी है, इसको हम पेनस बोलते हैं, ठीक है। ये इन्वेड करते हैं और एंजाइमेटिकली डिस्ट्रॉय जॉइंट टिश्यू, जो एक्चुअल में जॉइंट टिश्यू है, फिर ये इसको बर्बाद करने लगते हैं। तो ये बात यहाँ कुछ बच्चों को भी समझ में नहीं आएगी, तो मैं ये इनको थोड़ा समझाने की कोशिश करता हूँ। देखो हुआ क्या है, ये हेल्दी वाला पार्ट था, सब कुछ बढ़िया चल रहा है, ये सबसे ऊपर कैप्सूल है, ये साइनोवियल मेम्ब्रेन है, ये वाली, ये साइनोवियल कैविटी, इसके अंदर फ्लूइड भरा हुआ है और ये कार्टिलेज है। आरए हो गया, आरए होते ही इन्फ्लेम्ड साइनोवियल मेम्ब्रेन, ये मेम्ब्रेन में देखो ग्रोथ होगी, हाइपरप्लेजिया, क्या हो गया, ये हाइपरप्लेजिया हो गया, ठीक है। तो ये ग्रोथ होती हुई यहाँ बीच में जा रही है, प्लस यहाँ पे जो फ्लूइड होता है उसकी कमी होने लगती है। पेनस, पेनस क्या हो गया, यहाँ पर जो नए ब्लड वेसल्स है ना उनकी भी ग्रोथ हो, होने लगती है। तो ये जो नई ग्रोथ हो रही है, ये यहाँ पे जो टिश्यूज हैं, ये जो कार्टिलेज वगैरह है, इसको डिस्ट्रॉय करती हैं, डिस्ट्रॉय करने से और ये खुद बीच में आ रही हैं। तो अब मोशन करोगे तो यहाँ पे जो ब्लड वेसल्स हैं और ये जो मेम्ब्रेन है ये आपस में रगड़ खाने लगती हैं, बड़ा पेन होता है और यहाँ के टिश्यूज क्या होने लगते हैं, डैमेज होना स्टार्ट हो जाते हैं, ये जो एडिशनल ग्रोथ होने लगती है यहाँ पर, ठीक है ना। तो ये पेनस, पेनस कुछ और नहीं है, एक तरह का क्या हो गया, ग्रोथ हो रही है, क्या हो रही है, ग्रोथ हो रही है, यही लिखा हुआ है यहाँ पर। हाइपरप्लास्टिक साइनोवियम, जो साइनोवियल मेम्ब्रेन है वो बहुत ज्यादा ग्रो करने लगती है, डेट इज पेनस, ठीक है ना। ये सब मिल करके अल्टीमेटली लिगामेंट, कार्टिलेज और सब कॉन्ड्रल बोन, इनको सब क्या करते हैं मिल करके जो ठीक ठाक थी इन सबको ये यहाँ पर डैमेज करने लगती है। तो हेल्दी और आरए में ये डिफरेंस देख सकते हो, ये जब चलते हैं तो यहाँ पे फिर बड़ा पेन सा होता है। क्लियर है बातें? तो ये कुछ इस तरह से रहेगा, इसको कुछ छोटा घटा बढ़ा सकते हो अपने हिसाब से, अगर <laughs> याद करने में दिक्कत हो, या थोड़ा सिंपल और लैंग्वेज में लिख सकते हो, ठीक है।
Now clinical manifestation, morning stiffness, जब सुबह से उठोगे तो आप पैर अकड़े हुए मिलेंगे। आर्थराइटिस ऑफ थ्री और मोर जॉइंट, एक साथ कम से कम तीन या तीन से ज्यादा जॉइंट्स हमारे दर्द करना शुरू कर देंगे। हैंड के जॉइंट्स दर्द करेंगे, रूमेटाइड नोड्यूल बनना स्टार्ट हो जाएंगे, सीरम आरएफ फैक्टर पाया जाएगा सीरम में, रेडियोग्राफिक चेंजेस हो जाएंगे, ठीक है, जो रेडियोग्राफी टेस्ट किए जाएंगे उसमें कुछ चेंजेस हमें दिखाई दिए जाएंगे। ये सारे फैक्टर अगर एटलीस्ट फोर ऑफ दीज, इनमें से कोई चार फैक्टर कम से कम छह हफ्तों के लिए दिखते हैं, डॉक्टर रेगुलर चेकअप करता है तो कंफर्म कर देता है कि आपको आरए है, ठीक है। नॉन फार्माकोलॉजिकल में क्या है, फिजियोथेरेपी कराई जाती है, हीट कोल्ड एंड इलेक्ट्रोथेरेपी होती है, हीट और कोल्ड थेरेपी होती है, एक्सरसाइज होती है, कई बार जरूरत पड़ती है सर्जरी करा लेते हैं, जॉइंट रिप्लेसमेंट करा लेते हैं कुछ लोग, जिसको हम लोग एथ्रोप्लास्टी कहते हैं, या साइनोवियल मेम्ब्रेन को रिमूव कर दिया जाता है, है ना, जो बढ़ गई थी एक्स्ट्रा सी, <coughs> जिसको हम लोग साइनोवेक्टोमी कहते हैं। आवाज मेरी समझ में आ रही है ना? है? कमेंट जरूर कर देना कि मेरी आवाज क्लियर है या नहीं है, ठीक है। फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट में कुछ खास खास दवाइयां, एनएसएआईडी पढ़ते आ रहे हो बचपन से नहीं, फर्स्ट ईयर से। एनएसआईडी क्या होती है ना, non steroidal anti inflammatory drugs, जिसके अंदर सिलेक्टिव कॉक्स इनहिबिटर और कॉक्स टू इनहिबिटर, इसमें एसिक्लोफेनिक, नेप्रोक्सिन, पायरोक्सिकेम, सेलेको, ये तो सिंपल हो गया, ठीक है, ये थोड़ा सा नया आ गया। DMARD, disease modifying anti rheumatic agent, disease को मॉडिफाई कर देंगे ये, ठीक है। सल्फासालाजिन, मिथोट्रिजेट और साइक्लोस्पोरिन और भी कई सारी हैं। ग्लूकोकॉर्टिकॉइड स्टेरॉइड्स होते हैं, मिथाइल प्रेडनिसोलोन, इन्फ्लिक्सीमेब या प्रेडनिसोलोन एक और हो जाता है, या प्रेडनिसोलोन करके होगा करके। बायोलॉजिकल थेरेपीज, ठीक है, ये एक चौथा यहाँ पे क्या है, बायोलॉजिकल थेरेपीज या बायोलॉजिक्स कहते हैं इसको हम लोग। ये क्या है, biologics are made through biotechnology. Biotechnology पढ़ी है, बायो वाले बच्चे होंगे, उन्होंने क्लास ट्वेल्थ में अच्छे से पढ़ रखी है बायोटेक्नोलॉजी, है ना। हम लोग जीन्स में मॉडिफाई करके कोई चीज़ बनाते हैं, तो ये दवाइयाँ भी जीन्स मॉडिफाई करके बायोटेक्नोलॉजी की हेल्प से बनाई जाती हैं, ठीक है। टारगेट करते हैं स्पेसिफिक प्रोटीन को, किसी खास चीज़ को जाके टारगेट करेंगे, सबको नुकसान नहीं पहुंचाती हैं। डाटा इन्वॉल्व इन इन्फ्लामेटरी, जो इन्फ्लामेशन में इन्वॉल्व होते हैं। एग्जाम्पल की बात करें, इट, इटेन रिसेप्ट, एनाकिन, एनाकिनरा, इन्फ्लिक्सीमेब, अबाटासेप्ट, ठीक है, इस तरह नाम है अजीब अजीब से, तो इसको तुम लोग क्या कर लोगे, याद कर लोगे। तो ये तीन चार तरीके हैं हमारे पास फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट के, ठीक है। और ये लेक्चर हमारा खत्म हो जाता है छोटू मोटू सा। देखो pharmacotherapeutics तो बहुत ज़्यादा जो चैप्टर है आगे बहुत ज़्यादा बड़े बड़े नहीं, छोटे छोटे चैप्टर हैं, जल्दी खत्म हो जाएगी, ठीक है ना। पढ़ते रहना है, ये मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आती है कॉल कर लो, ठीक है ना। कॉल नहीं उठता है तो फिर कह रहा हूँ बेटा थोड़ा रुक के कॉल कर लो, बहुत दिन भर कॉल आती है, मैं बहुत ज़्यादा बिजी भी रहता हूँ, कई बार नहीं उठा पाता हूँ। नोट्स डिस्क्रिप्शन में मिलेगा ही मिलेगा, पक्का गारंटी है, ठीक है ना। ऐप का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। काफ़ी सारे बच्चे ऐप से बेनिफिट ले रहे हैं, तो आप लोग भी बेनिफिट ले सकते हैं, ठीक है। हाँ, इसके लिए तो आपको थोड़ा सा पे करना पड़ेगा, ग्यारह सौ रुपये या दो बार में साढ़े पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ, ठीक है ना। तो करना क्या है, पढ़ते रहना है और रिवाइज करना है। Okay, all the best.